अलो बच्चों स्वागत है मेरे चानल पर मैं हूँ आपका ड्यूटर बिजेश सब कुश्चिन नमर्टू करने जा रहे हैं कुश्चिन नमर्टू का चीक है एक्सरसाइस 3.2 चल रहा है अपना सो यहां पर अगेन आपको बोला गया है कि भाई वह पैलल है कोइंसिडेंट है इंटरसेक्टिएंगे पता करो शबसे पहले जैसे कि लाग्स विडियो में मैंने आपको बता था कि आपको सबसे पहले क्या करना 1,2 ,+, B2 C1 C3 सब निकालना है आपको A1 क्या माले होए या आपके A1 क्या आ रहा है समझें 9 आ रहा है What is B1 B1 आपका आ रहा है 3 और C1 आ रहा है आपका 12 ठीक है उसके बाद A2 आ रहा है आपका 18 B2 आ रहा है आपका 6 और C2 आ रहा है 24 इजी Simple X को Efficient पहले Equation का A1 Y को Efficient पहले Equation का B1 फिर Constant पहले Equation का C1 फिर Second Equation का Coefficient of X A2 फिर Coefficient of Y Second Equation B2 फिर Constant Second Equation का C2 अब हमें क्या निकालना है अच्छाँ आ है A1 अपान अक्वाण 50 कितना और पाण यह जन आ रहा है वड़ान फेन क्वाण को इतना आ रहा है? 1 upon 2. आप यहां से conclude क्या कर सकते हो? आप यहां से conclude कर सकते हो कि since a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 यह 3 हो equal है? इसका मतलब क्या हो? इसका मतलब यह हुआ कि कि therefore lines are lines are Coincident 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 इसका मतलब क्या इस तरह से यह एक लाइन है और दूसरी लाइन भी इसके उपर ही है इसको बहुत हो कोइंसिदेंट या उसी के उपर है तो यह था आपका सब कुर्शन नमबर टू आप देखते हैं सब कुर्शन नमबर थ्री अब सब कुर्शन नमबर थ से ale 일단 Mr. einmal Sc Rei 1-3 7sc a22 2-0-1 9 Ceet Circle Harus A1 upon A2 कितना आपंटू कितना रहे प्रीक तरी Subscribe भीओंट कितना रहे है याथी सीद्टी कितना पर यहिए अगें फिर सीवन अपॉन सीटुकितना रहे है c1 upon c2 10 upon 9 10 upon 9 observe करोगे observe करोगे so a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 but it is not equal to c1 upon c2 यह दोने equal आया लेकिन इसके equal नहीं है इसका मतलब क्या इसका मतलब क्या देर्फोर lines are parallel lines are parallel this condition is parallel lines are parallel inconsistent और parallel lines is no solution इसके solution नहीं है यहां पर coincidence infinitely many solutions टीक है so यह थो थे sub question number two and sub question number three so i hope आपको मेरा explanation समझ में आया होगा कोई भी होगा तो मुझे communicate करेंगा मैं ट्राय करूंगा आपके राओ solve करने का मिलते है अगले वीडियो में जहांपे अब हम करेंगे question number three तो question number three अगले वीडियो में आपको देखने मिलेगा तब तक आप मेरे चैनल सब्सक्राइब करके रखिए notification bell जरू जबाके रखिए साथ यसाथ आप मेरे वीडियो भी शेयर करें करें ठीक है thanks a lot for watching take care bye bye